हेलो व्यूअर्स, आशा है आप सब अच्छे होंगे। तो आज फिर British Institute karera लाया है टेंस की सीरीज में एक और टेंस जिसका नाम है Past Indefinite Tense। जी हाँ, Past Indefinite Tense। ये टेंस हमारे लिटरेचर में, हमारी बुक्स में, कहानियों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है। आज हम सीखेंगे इस टेंस को और इस टेंस की सहायता से हम अब लिटरेचर में, स्टोरीज़ में भी चीज़ों को समझना शुरू कर देंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहचान समझते हैं। इस काल के वाक्यों में किसी काम का होना भूतकाल में पाया जाता है तथा वाक्यों के अंत में ताथा, तीथी, तेथे, लिया, दिया, गया, दिया था, गया था आदि शब्द आते हैं। मतलब ये जो टेंस होगा इसके ऐसे सेंटेंस होंगे कि जिसमें बीते हुए समय की बात बताई जाएगी, वो भी आदतन होगी, कुछ गैर आदतन होगी। जैसे ताथा, तीथी, तेथे, मैं वहाँ जाता था, मैं स्कूल जाता था, मैं छत पे सोता था, मैं क्रिकेट खेलता था, ऐसे सेंटेंस होंगे। लिया, दिया, गया में क्या होगा, उसने खाना खा लिया, उसने मुझे अपना होमवर्क दे दिया या मैंने उसका काम कर दिया। गया भी आएगा, जैसे वह चला गया, वह आ गया। लिया था, दिया था, गया था भी आ सकता है, जैसे मैं बाज़ार गया था, उसने मुझे देख लिया था, मैंने उसे अपने पैसे दे दिए थे। इस तरीके के शब्द वाक्य के लास्ट में आएँगे। तो इसको समझना ही इम्पोर्टेंट है, बाकी रूल सारे सिंपल हैं। सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंस, सकारात्मक वाक्य कहते हैं। इसका फॉर्मूला है सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब की second form plus object plus ETC। यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब नहीं आएगी। Past Indefinite के अफर्मेटिव सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं आती है, इसलिए यहाँ पर मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगी, ऑब्जेक्ट होगा और बाद में ईटीसी में कुछ हुआ तो आप लिख सकते हैं। सेंटेंस समझें। मैंने कल उसे किताब दी। मैंने कल उसे किताब दी। I gave him a book yesterday. I gave him a book yesterday. तो गेव जो है ना, गिव की सेकंड फॉर्म है। उसने अपने पिता को एक पत्र लिखा। He wrote a letter to his father. तो यहाँ पर रोट जो वर्ड है सेकंड फॉर्म है। He wrote a letter to his father. हमने अपना काम पूरा कर लिया। We completed our work. We completed our work. Completed second form है। वह रोज़ विद्यालय जाया करती थी। ये बीते हुए समय की, बहुत पहले की आदत के बारे में बताया है, इसलिए यहाँ पर यूज्ड टू का प्रयोग हुआ है। She used to go to school daily. She used to go to school daily. Used to एक सेकेंड फॉर्म है, लेकिन इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है यूज्ड टू।
वह कल सुबह आगरा गया था। कल सुबह आगरा गया था मतलब पिछली सुबह। तो इसमें बनेगा he went to Agra last morning. He went to Agra last morning. Last morning मतलब कल सुबह, जो सुबह गुजर गई। अब चलते हैं नेगेटिव सेंटेंस की तरफ, नकारात्मक वाक्य होंगे। अब यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब did not का प्रयोग शुरू हो जाएगा, यानी डिड का प्रयोग शुरू हो जाएगा। नॉट तो इसीलिए आना है क्योंकि नेगेटिव है, और नॉट हमेशा जब भी आता है तो हेल्पिंग वर्ब के साथ ही आता है। तो फार्मूला कैसे बनेगा? सब्जेक्ट, उसके बाद did not, फिर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब सेकंड फॉर्म का कंसेप्ट खत्म, यहाँ से अब फर्स्ट फॉर्म आएगी, फिर ऑब्जेक्ट और ईटीसी। चलिए सेंटेंस पढ़ें। मैंने कल उसे किताब नहीं दी। मैंने कल उसे किताब नहीं दी। I did not give him a book yesterday. I did not give him a book yesterday. अब did not आया और गिव की फर्स्ट फॉर्म गिव आ गई। उसने अपने पिता को एक पत्र नहीं लिखा। He did not write a letter to his father. अब यहाँ did not आया तो राइट फर्स्ट फॉर्म आ चुकी है। He did not write a letter to his father. हमने अपना काम पूरा नहीं किया। We did not complete our work. We did not complete our work. अब कंप्लीटेड की सेकेंड फॉर्म नहीं है, अब कंप्लीट है। वह रोज विद्यालय नहीं जाया करती थी। She did not use to go to school daily. She did not use to, use to दर्शाता है आदत, यूज टू दर्शाता है आदत, और गो टू का मतलब यहाँ पर verb. She did not use to go to school daily. वह कल सुबह आगरा नहीं गया था। He did not go to Agra last morning. He did not go to Agra last morning. तो ये सेंटेंस थे नेगेटिव। आगे चलते हैं इंटेरोगेटिव की तरफ। इंटेरोगेटिव सेंटेंस प्रश्नवाचक वाक्य कहलाते हैं और इसमें जब भी हम सेंटेंस बनाते हैं तो डिड से स्टार्ट करते हैं, यानी हेल्पिंग वर्ब से ही स्टार्ट करते हैं। और जब डबल इंटेरोगेटिव आएगा तो डिड से पहले भी क्वेश्चन वर्ड का इस्तेमाल होगा। फिलहाल तो इस फार्मूला को समझते हैं। सबसे पहले डिड, फिर सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। वर्ब अब फर्स्ट फॉर्म ही चलेगी। Did subject, main verb, object. देखिए, क्या तुमने उसे देखा, क्या शुरू में आ गया तो हम इसकी स्पेलिंग what नहीं लिखेंगे, बल्कि हमें लिखना है डिड पहले। ऐसे सेंटेंसेस में जब भी कभी प्रश्नवाचक शब्द शुरू में आए हम उसकी स्पेलिंग नहीं लिखते हैं, उसकी, उसकी जगह पर हम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं। जैसे इसमें लिखा है did you see him, did you see him. क्या उसने भोजन किया, did he take food, did he take food. क्या बच्चों ने फूल तोड़े, did children pluck flowers, did children pluck flowers. क्या किसान ने पौधों को पानी दे दिया, क्या किसान ने पौधों को पानी दे दिया, did farmer water the plants. Water the plants मतलब पौधों को पानी देना। Did farmer water the plants. क्या पिताजी ऑफिस चले गए, Did father go to office? Did father go to office? ये हो गए हमारे इंटेरोगेटिव। अब चलते हैं डबल इंटेरोगेटिव की तरफ। डबल इंटेरोगेटिव का वही फार्मूला है, बस उसके पहले हमें क्वेश्चन वर्ड का इस्तेमाल करना है। तो कैसा स्ट्रक्चर होगा, देखिए, question word plus did plus subject, main verb की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, ईटीसी। मतलब अब डिड से पहले क्वेश्चन वर्ड का भी इस्तेमाल होगा। आइए उदाहरण से समझते हैं। तुमने उसे कहाँ देखा, कहाँ, कहाँ देखा, तो डिड से तो बनना ही था। अब उससे पहले हमें कहाँ की स्पेलिंग वेयर भी लिखना है, तो बनेगा where did you see him. अभी पहले क्या था, did you see him, अब बन गया where did you see him. उसने भोजन कब किया, तो when did he take food. When सबसे पहले आ गया तो बनेगा when did he take food. बच्चों ने फूल क्यों तोड़े, why, why did children pluck flowers, why did children pluck flowers. किसान ने पौधों को पानी कैसे दिया, how did farmer water the plants, how did farmer water the plants. पिताजी ऑफिस किसके साथ चले गए, किसके साथ, यहाँ प्रश्नवाचक शब्द है किसके साथ, इसका मतलब होता है with whom, with whom did father go to office, with whom did father go to office. चलिए इंपॉर्टेंट बात क्या है इसमें देखते हैं, डिड इन अफर्मेटिव सेंटेंस। अभी हमने सीखा था अफर्मेटिव सेंटेंस में सेकंड फॉर्म आना है, लेकिन डिड कैसे आएगा ये भी जानते हैं। जब वाक्य में तो या अवश्य, तो या अवश्य शब्द आए तो इन्हें एम्फैटिक सेंटेंस कहा जाता है, तथा सकारात्मक वाक्यों में भी डिड का प्रयोग किया जा सकता है। सकारात्मक वाक्यों में भी डिड का प्रयोग किया जा सकता है। चलिए देखते हैं एग्जाम्पल। मैं स्कूल जाता तो था, मैं स्कूल जाता तो था। I did go to school. Sentence तो अफर्मेटिव है, लेकिन यहाँ पर तो शब्द आया, इसीलिए डिड लगाना पड़ा और डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी लगानी पड़ी, क्योंकि डिड होगा तो फर्स्ट फॉर्म होगी, डिड नहीं होगा तो सेकंड फॉर्म होगी। मैं रोज़ स्कूल जाता तो था, I did go to school daily. हम रविवार को क्रिकेट अवश्य खेलते थे, we did play cricket on Sunday, we did play cricket on Sunday. वह अंग्रेजी बोलता तो था, वह अंग्रेजी बोलता तो था, he did speak English, he did speak English. चलिए अब चलते हैं ज़रा क्वेश्चन वर्ड में और हमारे कुछ सेंटेंस हैं जो बनेंगे, जैसे यूज़ ऑफ हु। हु एक क्वेश्चन वर्ड है, इसका मतलब होता है हिंदी में कौन, कौन। जब वाक्य में हु शब्द आए तो इस प्रश्नवाचक शब्द को ही कर्ता मानकर वाक्य को सकारात्मक बनाया जाता है।
सकारात्मक की तरह बनाया जाता है। मतलब तुम्हें हिंदी कौन पढ़ाता था, तुम्हें हिंदी कौन पढ़ाता था, तो ये जो भी कौन है वही तो हमारा सब्जेक्ट है। तो हमने हु को बनाया सब्जेक्ट। जब ये सब्जेक्ट बन गया तो आगे अब डिड का प्रयोग नहीं होगा, सीधा सीधा मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म होगी, क्योंकि अफर्मेटिव सेंटेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म आती। तो सेंटेंस बनेगा who taught you Hindi, who taught you Hindi. तुम्हें कहानी कौन सुनाता था, who told you story, who told you story. बच्चों को कौन परेशान करता था, who teased the children, who teased the children. यह किसने किया, who did it, who did it. दरवाजे पर कौन आया, who came at the door, who came at the door. तो यहाँ पर देखा आपने हर एक सेंटेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म है और यहाँ पर हु सबसे पहले आया है, लेकिन ये क्वेश्चन वर्ड तो है ही, साथ ही साथ यहाँ पर इसने सब्जेक्ट का भी काम किया है। आइए आगे देखते हैं कुछ और एग्जाम्पल जिसमें हम सीखेंगे how many, how much, whose और विच का कैसे प्रयोग करना है। दोपहर में, तुमने दोपहर में कितनी रोटियाँ खाईं। ये सारे क्वेश्चन वर्ड ऐसे हैं जहाँ ये अकेले नहीं आते हैं, इनके साथ में कभी-कभी सब्जेक्ट तो कभी-कभी ऑब्जेक्ट तो कभी-कभी अदर वर्ड्स भी इनके साथ में ही आते हैं। तो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होती है, आइए हम समझते हैं। तुमने दोपहर में कितनी रोटियाँ खाई? How many chapatis did you eat in lunch, did you eat in lunch. तो यहाँ पर चपातीज जो कि एक ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर हमारा हाउ मेनी के साथ में ही आ गया, यानी यहाँ पर प्रश्नवाचक शब्द कितनी नहीं, कितनी रोटियाँ। तो दूसरे में क्या होगा, कितना पानी। तीसरे में किस कक्षा में, और चौथे में क्या होगा, किसका गृह कार्य। इस तरीके से ये सेंटेंस बनेंगे। तो दूसरा सेंटेंस करते हैं, उसने कितना पानी पिया, how much water, how much water did he drink. Did he drink यहाँ से प्रश्न शुरू हो गया, और हाउ मच वाटर मतलब कितना पानी, तो कुल बनेगा how much water did he drink. तुम किस कक्षा में पढ़ते थे, in which class did you study, in which class did you study. वह किसका गृह कार्य पूरा करता था, किसका गृह कार्य, whose homework, whose homework did he complete. तो देखिए इन क्वेश्चन वर्ड से भी आप लोगों ने थोड़ा और समझा होगा। ये थोड़े अजीब से होते हैं लेकिन ज़्यादा कठिन नहीं होते और समझने में भी अगर हम अच्छे से समझें तो आसान है। आपने सारे सेंटेंसेस को समझा और आपने इस पूरे वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, वीडियो को शेयर करना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि अगला वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।